ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 16 अप्रेल 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हें सतो प्रधान बनना है तो बाब को प्यार से याद करो पारसनात श्रिवबाबा तुम्हें पारसपुरी का मालिक बनाने आए हैं प्रश्ण तुम बच्चे किस एक बाद की धारना से ही महिमा योग्य बन जाएंगे उत्तर बहुत बहुत निर्मान चित बनो किसी भी बाद का एहंकार नहीं होना चाहिए बहुत मीठा बनना है एहंकार आया तो दुश्मन बन जाते हैं उच अथवा नीच पवित्रता की बाद पर बनते हैं जब पवित्र हैं तो मान है अपवित्र हैं तो सब को माथा टेकते हैं ओम शान्ती रुहानी बाप बैट बच्चों को समझाते हैं बाप भी समझते हैं कि हम इन बच्चों को समझाते हैं ये भी बच्चों को समझाया गया है, कि भक्ती मार्ग में भिन भिन नाम से अनेक अनेक चित्र बना देते हैं। जैसे कि नैपाल में पारसनात को मानते हैं, उनका बहुत बड़ा मंदिर है, परंतु है कुछ भी नहीं। चार दरवाजे हैं, चार मूर्तियां हैं, चौथे में स्रीक्रश्न को रखा है, अब शायद कुछ बदली कर दिया हो, अब पारसनात तो जरूर शिवाबा को ही कहेंगे, मनुष्यों को पारस बुद्धी भी वही बनाते हैं, तो पहले पहले उनको ये समझाना है, उच ते उ विश्नु, वास्तम में विश्नु का मंदिर भी रौंग है, विश्नु चतर भुज चार भुजाओं वाला कोई मनुष्य तो होता नहीं, बाप समझाते हैं, ये लक्ष्मी नारायन हैं, जिनको एकठा विश्नु के रूप में दिखाया है, लक्ष्मी नारायन तो दोनों अलग-अलग है, सूच्म वतन में विश्नु को चार भुजाओं दे दी हैं, अर्थात दोनों को मिलाकर चतुर भुज कर दिया है, बाकी ऐसा कोई होता नहीं है, मंदिर में जो चतुर भुज दिखाते हैं, वह है सूच्म वतन का, चतुर भुज को शंक, चक्र, गदा, अर्चों को है, नेपाल में विश्नु का बड़ा चित्र छीर सागर में दिखाते हैं, पूजा के दिनों में थोड़ा दूद डाल देते हैं, बाप एक-एक बात अच्छी तरह समझाते हैं, ऐसे कोई भी विश्नु का आर्थ समझा न सके, जानते ही नहीं, ये तो भगवा खुद समझाते हैं, भगवान कहा जाता है शिव बाबा को, है तो एक ही परन्तु भक्ती मार्ग वालों ने नाम अनेक रख दिये हैं, तुम अभी अनेक नाम नहीं लेंगे, भक्ती मार्ग में बहुत धक्के खाते हैं, तुमने भी खाए, अभी अगर तुम मंदिर आदी देखेंगे, तो उस पर समझाएंगे, कि उचे ते उच है भगवान सुप्रीम सोल, निराकार परमपिता परमात्मा, आत्मा शरीर द्वारा कहती है, ओ परमपिता, उनकी फिर महमा भी है ज्यान का सागर, सुक का सागर, भक्ती मार्ग में एक के अनेक चित्र हैं, ज्यान मा सर्व के सद्गती दाता हैं, तुम्हारी बुद्धी में सारा चक्र है, उच ते उच परमात्मा है, उनकी लिए ही कायन है, सिमर सिमर सुख पाओ, अर्थात एक बाप को ही याद करो, अथवा सिमरन करते रहो, तो कलह कलेश मिटे सब तन के, फिर जीवन मुक्ती पद पाओ ये जीवन मुक्ती है न, बाप से ये सुख का वर्सा मिलता है, अकेले ये तो नहीं पाएंगे, जरूर राजधानी होगी न, गोया बाप राजधानी इस्थापन कर रहे हैं, सत्युग में राजा, रानी, प्रजा, सब होते हैं, तुम ज्यान प्राप्त कर रहे हो, तो जा छीची आत्माएं सजाएं खाकर वापिस चली जाती हैं, अपने अपने सेक्षन में जाकर ठहरेंगी, इतनी सब आत्माएं आएंगी, फिर व्रद्धी को पाती रहेंगी, ये बुद्धी में रहना चाहिए कि उपर से कैसे आते हैं, ऐसे तो नहीं दो पत्ते के बदले, द दिखाते हैं, एक दिन में लाखों की व्रद्धी हो जाती हैं, पहले समझाना है, उचते उच है भगवान, पतित पावन, दुख हरता सुख करता भी वही है, जो भी पाटधारी दुखी होते हैं, उन सब को आकर सुख देते हैं, दुख देने वाला है रावन, मनुष्यों को ये मालूम ही नहीं कि बाब आए हैं, जो आकर समझें, बहुत तो समझते समझते फिर थिरक जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं, जैसे इसनान करते करते पाव फिसल जाता है, तो पानी अंदर खुश जाता है, बाबा तो अनुभवी है ना, ये तो विसय सागर है, बाबा चीर सागर तरफ ले जाते हैं परन्तु माया रूपी ग्रह अच्छे अच्छे महारतियों को भी हप कर लेती हैं जीते जी बाप की गोद से मर कर रावन की गोद में चले जाते हैं अर्थाद मर पड़ते हैं तुम बच्चों की बुद्धी में है उचे ते उच बाप फिर रचना रचते हैं हिस्ट्री जोग्राफी सूच्म वतन की तो है नहीं भल तुम सूच्म वतन में जाते हो साक्षात कार करते हो वहां चतुर्भुज देखते हो चित्रों में है न तो वे बुद्धी में बैठा हुआ है तो जरूर साक्षातकार होगा परन्तु ऐसी कोई चीज है नहीं ये भक्ती मार्ग के चित्र हैं अभी तक भक्ती मार्ग चल रहा है भक्ती मार्ग पूरा होगा तो फिर ये चित्र रहेंगे नहीं स्वर्ग में ये सब बातें भूल जाएंगी, अब बुद्धी में है कि ये लक्ष्मी नारायन दो रूप हैं चतुरभुज के, लक्ष्मी नारायन की पूजा सो चतुरभुज की पूजा, लक्ष्मी नारायन का मंदिर या चतुरभुज का मंदिर, बात एक ही है, इन दोनों का ज्यान और किसको भी नहीं है तुम जानते हो इन लक्षमी नारायन का राज है विश्णु का राज तो नहीं कहेंगे ये पालना भी करते हैं सारे विश्व के मालिक हैं तो विश्व की पालना करते हैं शिव भगवान वाच मैं तुमको राज योग सिखलाता हूं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो इस योग अगनी से विकर्म विनाश होंगे डीटेल में समझाना पड़े बोलो ये भी है गीता सिर्फ गीता में स्री क्रिश्न का नाम डाल दिया है ये तो रौंग है सब की गलानी कर दी है इसलिए भारत तमो प्रधान बन पड़ा है अब है कल योगी दुनिया का अंत इनको कहा जाता है तमो प्रधान आईरनेज जो सतो प्रधान थे उन्होंने ही 84 जन्म लिये हैं जन्म मरण में तो जरूर आना है जब पूरे 84 जन्म लेते हैं तब फिर बाप को आना पड़ता है पहले नंबर में एक की बात नहीं है इनकी तो सारी राजधाने थी ना फिर जरूर होनी चाहिए बाप सब के लिए कहते हैं अपने को आत्मा समझो बाप को याद करो तो योग अगनी से पाप कट जाएंगे कामचिता पर बैठ सब सावरे हो गए हैं अब सावरे से गोरा कैसे बनेगी सो तो बाप ही सिखलाते हैं सिरी क्रश्न की आत्मा जरूर भिन भिन नाम रूप लेकर आती होगी जो लक्षमी नारायन थे उनको ही 84 जन्मों के बाद फिर वे बनना है तो उनके बहुत जन्मों के अंत में बाप आकर प्रवेश करते हैं फिर वे सतो प्रधान विश्व के मालिक बनते हैं तुम्हारे में पारसनात को पूजते हैं शिव को भी पूजते हैं जरूर उन्हों को शिव नहीं ऐसा पारसनात बनाया होगा। टीचर तो चाहिए ना। वह है ज्ञान सागर। अब सतो प्रधान पारसनात बनना है तो बाप को बहुत प्यार से याद करो। वही सब के दुख हरने वाला है। बाप तो सुख देने वाला है। यह है काटों का जंगल। बाप आए हैं फूलों का बगीचा बनाने। बाप अपना परचे देते हैं। मैं इस साधारन बूडे तन में प्रबेश करता हूँ। जो अपने जन्मों को नहीं जानते हैं। एम उब्जेक्ट है ही राजा राने बनने की तो जरूर प्रजा भी बनेगी। मनुष्य योग योग बहुत करते हैं। निर्वरती मार्ग वाले तो अनेक हटियो करते हैं। वर राजयोग सिखला नग सके है। बाप का है ही एक प्रकार का योग। सिर्फ कहते हैं अपने को आत्मा समझ कर मुझ बाप को याद करो। 84 जन्म पूरे हुए अब वापिस घर जाना है। अब पावन बनना है एक बाप को याद करो बाकी सब को छोड़ो। भक्ती मार्ग में तुम गाते थे कि आप आएंगे तो हम एक संग जोडेंगे। रावन राज शुरू होता है ऐसे ऐसे समझाना है अपने को देह ना समझो आत्मा अविनाशी है आत्मा मैं ही सारा पाठ नूदा हुआ है जो तुम बजाते हो अब शिवाबा को याद करो तो बेड़ा पार हो जाएगा। सन्यासी पवित्र बनते हैं तो उनका कितना मान होता है सब माथा जुकाते हैं पवित्रता की बात पर ही उँच नीच बनते हैं। देवताएं हैं बिल को लूँच सन्यासी फिर एक जन्म पवित्र बनते हैं फिर दूसरा जन्म तो विकार से ही डेते हैं। देवताएं होते ही हैं सत्यूग में, अब तुम पढ़ते हो फिर पढ़ाते भी हो, कोई पढ़ते हैं लेकिन दूसरों को समझा नहीं सकते हैं, क्योंकि धार्णा नहीं होती है, बाबा कहेंगे तुम्हारी तकदीर में नहीं हैं तो बाप क्या करें, बाप यदि सब को आशि आशिरवात करते हैं, सन्यासी भी ऐसे करते हैं, उनको जाकर कहेंगे मुझे बच्चा हो, आशिरवात करो, अच्छा तुमको बच्चा होगा, बच्ची हुई तो कहेंगे भावी, बच्चा हुआ तो वावा कर चर्णों पर गिरते रहेंगे, अच्छा अगर फिर मरा, तो रोने पीटने गुरू को गाली देने लग पड़ेंगे। गुरू कहेगा ये भावी थी, कहेंगे पहले क्यों नहीं बताया। कोई मरे हुए से जिन्दा हो जाता है, तो ये भी भावी ही कहेंगे। वे भी ड्रामा में नूध है। आत्मा कहां छिप जाती है, डॉक्टर लोग भी समझते हैं, ये मरा पड़ा है, फिर जिन्दा हो जाता है, चिता पर चड़े हुए भी उठ पड़ते हैं। कोई एक ने किसको माना, तो उनके पीछे धेर पड़ जाते हैं। तुम बच्चों को तो बहुत निर्मान चित होकर चलना है, एहंकार जरा भी न रहे। आजकल किसको जरा भी एहंकार दिखाया तो दुश्मनी बड़ी। बहुत मीठा होकर चलना है। नैपाल में भी आवाज निकलेगा। अभी तुम बच्चों की महिमा का समय है नहीं। नहीं तो उनके अखाडे उड़ जाएं। बड़े बड़े जग जाएं और सभा में बैठ सुनाएं। तो उनके पिछाडी धेर आ जाएं। कोई भी MP बैठ तुम्हारी महिमा करे की भारत का राजयोग इन ब्रह्मा कुमार कुमारियों के सिवाए कोई सिखला नहीं सकते। ऐसा अभी तक कोई निकला नहीं है। बच्चों को बहुत होश्यार चमत कारी बनना है। फलाने फलाने भाषड कैसे करते हैं सीखना चाहिए। सर्विस करने की युक्ती बाप सिखलाते हैं। बाबा ने मुरली जो चलाई एक्यूरेट कल्प कल्प ऐसे चलाई होगी। ड्रामा में नूद है, प्रश्ण नहीं उठ सकता है। ऐसे क्यों? ड्रामा अनुसार जो समझाना था वस समझाया, समझाता रहता हूँ। बाकी लोग तो अथा प्रश्ण करेंगे। बोलो, पहले मनमना भव हो जाओ। बाप को जानने से तुम सब कुछ जान जाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे। धारना के लिए मुख्यसार पहला सर्विस की युक्ती सीख कर बहुत-बहुत हुश्यार और चमतकारी बनना है। धारना कर फिर दूसरों को करानी है। पढ़ाई से अपनी तकदीर आपे ही बनानी है। दूसरा किसी भी बात में जरावी अहिंकार नहीं दिखाना है। बहुत-बहुत मीठा और निर्मान चित बनना है। माया रूपी ग्राह से अपनी संभाल करनी है। वर्दान बीती को स्रेष्ट विधी से बीती कर यादगार स्वरू बनाने वाले पास विदोनर भव। पास्ट इज पास्ट तो होना ही है। समय और द्रश्च सब पास हो जाएंगे लेकिन पास विदोनर बनकर हर संकल्प वास समय को पास करो अर्थाद बीती को ऐसी स्रेष्ट विधी से बीती करो जो बीती को समर्थी में लाते ही वह वह के बोल दिल से निकलें। अन्य आत्माएं आपकी बीती हुई स्टोरी से पाठ पड़ें। आपकी बीती यादगार स्वरू बन जाएं। तो कीरतन अर्थात कीरती गाते रहेंगे। सिलोगन स्वर कल्याण का स्रेष्ट प्लैन बनाओ। तब विश्व सेवा में सकाश मिलेगी। अच्छा, ओम शांती, ओम शांती, ओम शांती।